नमस्कार में दिव्या स्वागत है आपका अचके इस मौसम समाचार में बीते दिन बिहार में कई जगों पर दोपैर के बाद मौसम के मिजाज में थोरी बहुत बदलाव देखने को मिले दरसल दोपैर में हलकी बूंदा बांदी के बाद सर्द अधिक महसूस किया जाने लगा साथी दिन के तापमान में दो से तीन डिगरी तक की गिरावट देखने को मिले हालांकि सुबह का मौसम धूप निकलने की वज़र से सामाने था मौसम विभाग द्वार अनुमान लगाया जा रहा कि बारस के बाद जो मौसम में ये पूरे सब्ता देखने को मिल सकता है बादल चाय रहने के कारण फिर से कई जगों पर बारस के अनुमान लगाए गये हैं लिसके कारण ठंड का एहसास बना रहेगा आज के लिए मौसम में भागने बकसर, भोजपूर, रहतास, भवुआ, औरंगाबाद, अरवल और पटना, गया, नालंदा, सकपूरा, नवादा, बेगुस, रायल, अखिस, रायवा, जहाना बाद, जिले में एक या दो जगों पर वजडबाद के साथ में गरजन की संभा ना जताई है, हाला कि इसके बाद आने वाले आठ फरवरी तक किसी प्रकार की कोई चेताबली जारी नहीं की गई है, प्रदेश के अधिकतर जलों में आज का दिकतम तापमान 20-22 डिगरी और 22-24 डिगरी के बीच रहने वाला है, वहीं नियुनतम तापमान 12-14 डिगरी के बरहोतरी हो सकती है, उसके बाद फिर अगले दो दिनों तक मौसम के नियुनतम तापमान में 2-4 डिगरी तक की गिरावर देखने को मिल सकती है, हाला कि आने वाले पांच दिनों में आधिकतम तापमान में कुछ खास बदलाब देखने को नहीं मिलने वाले हैं, बिहार के म मौसम के बाद आई अब एक नजर देश के मौसम पर भी डालते हैं तो यहां पस्ट में हिमाले पर हल्की से मध्यम बारिस और वर्फबारी के साथ एक या दो अस्थानों पर भारी वर्फबारी की संभाव ना जताई गई हैं वहीं पंजाब हर्याना राजस्थान उत्तर प् ौसम के से लेकिन अरुनाचल प्रदेश में कुछ जगों पर हल्की बारिस और वर्फबारी की संभाव पंजाब और हर्याने के खुछ हिस्सों में सुभा के समय बहुत घंगि पत्रम बंग लाय देखने को मिल सकता है आज के लिए फिलाल इतना ही आपके चेत्र में मौसम के क्या च्थति हमें कॉमेंन्न करके जरूरा